नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, यदि प्रेम विवाह में दो राशियां हैं, एक राशि यदि कर्क राशि है और दूसरी यदि कुंभ राशि है, तो उनका प्रेम विवाह का जो वैवाहिक सहजीवन होगा वो किस प्रकार का होगा, इसी के संदर्भ में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, यह सभी सभी बारह राशियां यदि प्रेम विवाह के परस्पर वैवाहिक जीवन में होंगे तो इनका जो वैवाहिक जीवन होगा वह किस प्रकार का होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कर्क राशि और कुंभ राशि के बारे में। तो सबसे पहले हमें इनकी जो संपूर्ण जो पर्सनालिटी है, उनका जो व्यक्तित्व है, जीवन के प्रति उनकी जो दृष्टि है, उनकी चाह किस प्रकार के होते हैं, उनके एक्सपेक्टेशन कौन सी किस प्रकार के होते हैं, उनके वीकनेस कौन से होते हैं, इसके बारे में जानकारी लेना आवश्यक होगा। तो चर्चा हम सबसे पहले चर्चा करेंगे कर्क राशि के बारे में। तो कर्क राशि के बारे में अगर देखा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में चतुर्थ भाव में आने वाली यह राशि है। चंद्रमा इस राशि का स्वामी है, स्त्री राशि है, इस राशि का जो तत्व है वह जल तत्व है और चर प्रकार की यह राशि है। तो सबसे पहली और महत्वपूर्ण बात जो कि कर्क राशि में देखी जा सकती है वो है इनकी भावनाशीलता। काफ़ी ज़्यादा इमोशनल राशि है। हालांकि बाकी की भी कई राशियां हैं जो कि इमोशनल है, लेकिन इनकी जो इमोशंस होती है वो काफ़ी सोबर किस्म के होती है और अकेली ये जो राशि, इस राशि के जो आंसू है वो आप दे सकते हो, मत, देख सकते हो। मतलब कई जो ऐसे राशियां हैं, दुख तो उन्हें भी होता है, आंसू भी निकल आते हैं, लेकिन वो छुपाते हैं। लेकिन ये जो राशि है, इनकी जो इमोशन की जो ट्रांसपेरेंसी होती है वो काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है, काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होते हैं। हालांकि इनका जीवन जो है वो इमोशंस पर ही आधारित होता है काफ़ी ज़्यादा। तो और इमोशन से रिलेटेड जो विश्वास होता है, जो ट्रस्टवर्दीनेस होता है, वो भी इनमें देखा जाता है। सबसे पहले इनके व्यक्तित्व के बारे में अगर देखा जाए तो ये जो राशि है सुंदर होती है और इनका जो नेचर होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाता है। इनका जो सौंदर्य होता है वो सोबर होता है। कई जो ऐसी राशियाँ होती है उनका जो सौंदर्य होता है थोड़ा सा तीखा होता है, मतलब इस राशि के बारे में वो बात देखी नहीं जाती है। रहन सहन के मामले में अब भी अगर देखा जाए तो रहन सहन इनका नीट एंड क्लीन होता है और वैसे भी देखा जाए तो ये जो राशि है वो सुंदर होती है। इस वजह से किसी भी प्रकार के अगर फैशन इन्होंने कर ली तो वो उनको जज जज जाती है। लेकिन आ, मतलब सौंदर्य के प्रति या फिर खास करके फैशन के प्रति इनका रुझान ज़्यादा देखा नहीं जाता। ये जो राशि है वो इमोशन से जुड़ने वाली राशि है। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, इनकी जो वाणी होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है। वाणी पर को वाणी पर जो कमांड होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाता है। किसी भी मुद्दे पर कई घंटों तक बोलने की कैपेसिटी इस राशि में देखी जा सकती है। और, और इनके जो मुद्दे होते हैं, मतलब बोलने के जो मुद्दे होते हैं वो भी अमूमन तौर, तौर पर देखा जाए तो वो रिलेशनशिप के मामले में या फिर इमोशन के मामले में ही देखे जाते हैं। ये अकेले जो राशि है जो कि फैमिली से सबसे ज़्यादा जुड़ी हुई रहती है, सबसे ज़्यादा अटैच रहती है और ये जो इनकी अटैचमेंट होती है वो भी इतनी ज़्यादा होती है कि यदि ये खुश है और घर के किसी लोगों के मतलब फैमिली के किसी लोगों में आ, किसी व्यक्ति में अगर प्रॉब्लम है तो वो दुखी उसके कारण होगी। और उल्टी तौर पर अगर देखा जाए कि फैमिली पूरी तरह से सुखी है और इनके जीवन में बड़ी बड़ी प्रॉब्लम है, फिर भी ये जो राशि है वो काफ़ी आनंदी रहेगी। मतलब फैमिलीज़ के इनकी जो अटैचमेंट होती है वो काफ़ी ज़्यादा देखी जा सकती है। और ख़ास करके इनकी जो माँ होती है उनके साथ इनकी अटैचमेंट होती है वो शब्दों के परे होते हैं, मतलब आप शब्दों से बयान नहीं कर पाएंगे। सिर्फ और सिर्फ देखने भर से ही ये परस्पर जान जाते हैं कि इनकी माँ किस तरह से, या फिर माँ जान जाए जान जाएगी कि ये कर्क राशि की इनके जो बच्चे हैं वो किस प्रकार के हैं। तो वो जो अटैचमेंट होता है वो शब्दों के परे होता है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, ये जो कर्क राशि है वो थोड़ी सी प्रैक्टिकल होती है, मतलब पैसे कहाँ पर खर्च करने हैं, कैसे खर्च करने हैं, किस तरह से खर्च करने हैं, किस तरह से उसे कमाने हैं, किस तरह से इन्वेस्ट करने हैं, इसके मामले में भी इनके जो मालूमात होती है वो काफ़ी ज़्यादा इमोशन वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखी जाती है। मतलब वैल्यू फॉर मनी जिसे हम कहते हैं, कोई भी अगर वस्तु लेनी है तो सबसे पहले ये देखेंगे कि उस वस्तु की जो उनके उनको जो नीड है वो किस प्रकार की है, मतलब वो तात्कालिक है या जीवन भर की है। उसी प्रकार अगर कोई भी वस्तु यदि ये लेने जाए तो 10 जो दुकानें हैं उन वहाँ पर घूमेंगे, उसके बाद तय करेंगे कि वो उन्हें वो वस्तु कहाँ से लेनी है, कैसे लेनी है। तो इस प्रकार का, और इसका जो फ़ायदा होता है वो भी इनके लिए काफ़ी अच्छा देखा जाता है। हर कर्क राशि की जो व्यक्ति होती है वो हमेशा बचत के पीछे लगी रहती है और बचत का भाव नहीं देखा जाता है, और इसका जो परिणाम होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाता है। इनके बचत काफ़ी अच्छी होती है, इस वजह से पैसे के मामले में किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस इनमें देखे नहीं जाते। उसी प्रकार मैंने जैसे कहा कि ये जो राशि है वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है, लेकिन इमोशनल होते हुए भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने की तैयारी इस राशि में बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है। करियर के लिए जो आवश्यक गुण होते हैं कि, कि जैसे कि डेडिकेशन है या फिर हार्ड वर्किंग नेचर है या फिर गोल ओरिएंटेशन है, ये जो सभी बातें हैं वो सभी बातें इस राशि में खास करके देखी जा सकती है। हालांकि ये जो राशि है, मतलब इस राशि की जो गृहिणी है या फिर स्त्री वर्ग है वो हमेशा घर का जो काम है वो करने में ज़्यादा व्यस्त रहेगी या फिर पसंद करेगी। लेकिन अगर बाहर का काम करना पड़े तो पहले ये यह देखेंगे कि इनकम कितनी है, उसमें लाभ मिल रहा है या नहीं, क्योंकि इनके मामले में अगर देखा जाए तो करियर के मामले में बहुत ज़्यादा करियर ओरिएंटेड नहीं रहती। मतलब कई दफ़ा ऐसे होता है कई लोगों के बारे में कि उनके जो व्यक्तित्व है वो निखर निखर आने के लिए वो नॉर्मली पसंद करते हैं कि करियर में आगे जाएंगे। लेकिन ये जो राशि है वो सबसे इंपॉर्टेंट इनके लिए घर होता है, इनकी जो फैमिली होती है उनमें उनका घुलना मिलना, उसके उसके उसमें वो ज़्यादा आनंद लेते हुए नजर आते हैं। लेकिन करियर के मामले में भी अगर देखा जाए तो वो काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर एक बात जो है वो खास देखी जाती है, करियर के मामले में ये जो राशि है वो काफ़ी सिलेक्टिव नहीं रहती। मतलब कई दफ़ा ऐसे होता है कि बाकी की जो भी राशियाँ हमेशा सिलेक्टिव रहती हैं कि मुझे ये करना है वो करना है, इस प्रकार से, मतलब उनका उनकी जो भी चाह होते हैं, उनके जो भी ऐसे क्षेत्र होते हैं जो कि फेवरेबल होते हैं, लेकिन इस राशि के लिए वो बातें नहीं होती।
कोई भी क्षेत्र हो, किसी भी प्रकार का हो, डेडिकेशन और हार्ड वर्किंग से वो उसमें जाएंगे, आगे भी जाएंगे। लेकिन इसमें एक ही इनकी डिमांड होती है, चाह होती है कि जो भी क्षेत्र है वो सिलेक्ट करे उससे इन्हें लाभ मिलना ज़्यादा आवश्यक है। तो ये बात इनमें जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखी जा सकती है। अब यहाँ पर इसी यह जो बातें हैं, हालांकि ये जो बात है वो जो भी पैसे वो जो भी अर्न करेंगे वो खुद के लिए या फिर फैमिली के लिए खर्च करेंगे। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो कर्क राशि है वो खास करके फैमिली से बहुत ज़्यादा अटैच या फिर डेडिकेटेड होती है और हमेशा फैमिली के बारे में सोचने वाले होते हैं और अटैचमेंट या फिर इमोशन से भरे हुए होते हैं। अब हम चर्चा करेंगे कुंभ राशि के बारे में। तो कुंभ राशि के बारे में अगर देखा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में ये जो कुंभ राशि ग्यारहवें स्थान में आने वाली राशि है, शनि की राशि है। इस राशि का जो तत्व है वो ये जो राशि है स्थिर राशि है, इसका जो तत्व है वो वायु तत्व है। सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात, इस राशि में दो जो बातें हैं वो खास करके देखी जाती है। एक इनका जो डिसिप्लिन होता है और दूसरा होता है इनका बौद्धिक स्तर या फिर इनके जो तर्कवा तर्कवादी इनका जो दृष्टिकोण है वह देखा जा सकता है। रहन सहन के मामले में अगर देखा जाए तो काफ़ी सिंपल इनका रहन सहन होता है। मतलब इनके रहन सहन से आपको पता भी नहीं चलेगा कि इनके जो फाइनेंशियल स्टेटस है वो कितना हाई है, वो कितना अच्छा है। सिंपल लिविंग ये हमेशा पसंद करती है, लेकिन इनकी जो बौद्धिक क्षमता होती है, इनके जो विचार होते हैं वो काफ़ी एडवांस होते हैं, वो काफ़ी आधुनिक होते हैं। और इसी वजह से जब भी आप इनके साथ कम्युनिकेट करोगे तो आपको पता चलेगा कि इनके जो विचार है वो समाज से कितने आगे है, और तब भी इनको आपको पता भी चलेगा कि इनकी जो बुद्धि की जो डेप्थ है वो कितनी ज़्यादा है। इस वजह से सिंपल लिविंग और हाई थिंकिंग ये जो मुहावरा है वो इनके लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब पूरी तरह से फिट बैठता है। जीवन के प्रति इनकी जो दृष्टि होती है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो मैं जो मैंने शुरुआत में कही, और इनके बोलने के मामले में अगर देखा जाए तो इनकी जो वाणी होती है वह कभी कभी थोड़ी सी तीखी हो जाती है, टू द पॉइंट बोलने वाले होते हैं और बहुत कम बोलते हैं। मतलब यदि कुंभ राशि की यदि कोई महिला भी है तो महिलाओं के बारे में ये कहा जाता है कि ज़्यादा बोलते हैं, गॉसिपिंग करते हैं, लेकिन इस राशि की जो महिला होती है इनमें ये बात देखी नहीं जाएगी, टू द पॉइंट बोलेंगे और बहुत कम बोलेंगे। या कभी कभी इनकी जो वाणी होती है वो थोड़ी तीखी भी लग सकती है, लेकिन टू द पॉइंट बोलना। और ये जो व्यक्ति होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन देखे जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा। मतलब इनका जो पूरी पूरी दिन की अगर दिनचर्या देखी जाए तो कौन से समय में क्या करना चाहिए, कहाँ पर करना है, किस तरह से करना चाहिए, ये बातें मतलब छोटी छोटी बातें। अगर घर का जो घर के बारे में भी अगर देखा जाए तो जैसे कि हम न्यूज़पेपर कहाँ पर रखना है, कैसे रखना है, किस तरह से उसे फोल्ड करना है, ये जो सभी बातें छोटी छोटी बातों में भी इनका जो व्यक्तित्व है दिखा दे सकता है, इनका जो डिसिप्लिन नेचर है वो दिखा दे सकता है। जहाँ पर ये घर पर या फिर घर के बाहर जहाँ पर ये काम करते हैं, नौकरी करते हैं, वहाँ पर भी इस प्रकार की जो बातें होती है वो देखी जा देखी जा सकती है। इतना ही नहीं, इनका जो पूरा जीवन जो होता है वो ही डिसिप्लिन में देखा जा सकता है। मतलब सामने वाले व्यक्ति को हमेशा ये लगेगा कि ये जो व्यक्ति है वो एक स्पेसिफिक इससे चल रही है, शेड्यूल से चल रही है, तो ये बात इनमें देखी जाती है। और इनका जो पूरा जीवन होता है वो आदर्श जीवन कहलाता है आ, समाज के बाकी लोगों के लिए। मतलब कैसे जीवन में आगे बढ़ना है, किस तरह से बातें करनी है, किस तरह से रिलेशनशिप मेंटेन करना है, किस तरह से मतलब जीवन में आ, जो अपनी जो कैरेक्टर है, जो भी बातें हैं वो किस तरह से दिखाना है, इसके बारे में इनकी जो बातें, इनका जो पूरा जीवन होता है वो आदर्श देखा जा देखा जा सकता है। इनका जो बौद्धिक स्तर होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। अब यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना। ये जो राशि है वो काफ़ी ज़्यादा तर्क हो तर्क शुद्ध होती है। मतलब कोई भी बात अगर इनके सामने आती है तो वो सीधा सीधा विश्वास नहीं रखती। जब तक इनको उसके बारे में कुछ अनुभव नहीं आते, प्रैक्टिकल अनुभव नहीं आते, तब तक ये विश्वास नहीं रखेंगे। मतलब कई दफ़ा ऐसे होते हैं कि कई जो हमारे रिचुअल्स होते हैं वो पीढ़ियों दर पीढ़ी आते हैं और हम उसे उसी प्रकार से करते हैं। लेकिन ये जो राशि है थोड़ी अलग है, क्योंकि ये जो राशि है बुद्धि के मामले में सभी राशियों से काफ़ी ज़्यादा अधिक होते हैं और बुद्धिमान जो व्यक्ति होते हैं हमेशा तर्क से चलने वाले होते हैं। तो ये जो राशि होती है हमेशा तर्क मांगेगी कि अगर इनको पसंद आता है या फिर इनके तर्क के आधार पर अगर कोई भी बात जो है वो इन्हें अगर पसंद आई तो ही इस पर वो विश्वास रखेंगे। तो डिसिप्लिन और तर्क तार्किक जो बातें हैं, ये जो दो बातें होती है वो इस राशि में बहुत ही अच्छी देखी जा सकती है। हालांकि इस वजह से इनकी जो म्यूचुअल रिलेशनशिप है वो अच्छे नहीं बनते। घर के जो लोग हैं वो उनसे थोड़ा सा दूरियाँ दूरी बनाकर रखते हैं, क्योंकि एक तो इनका डिसिप्लिन नेचर होता है, दूसरा होता है इनकी तार्किक, मतलब इमोशंस इनमें थोड़े कम दिखाई दे सकते हैं। इमोशन के बारे में अगर देखा जाए तो पूरी तरह से वो इमोशनल नहीं होते, हमेशा कुछ ना कुछ तो तर्क रखते हैं। इसी वजह से होता क्या है कि सामने वाले पर विश्वास रखना इन्हें थोड़ा सा आ, मतलब पूरी तरह से विश्वास नहीं रखेंगे। इस वजह से कि होता क्या है कि इनमें इमोशंस थोड़े कम देखे जा सकते हैं, या फिर इनका जो डिसिप्लिन जो नेचर होता है मतलब इसकी वजह से जो म्यूचुअल रिलेशनशिप है उसमें प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। मतलब विवाह के बंधन में भी इस प्रकार की जो बातें हैं वो हो सकती है। हालांकि वो जो बात है मतलब डिसिप्लिन नेचर या फिर ये बातें अच्छी होती है, लेकिन जब भी आपको कोई रिलेशनशिप बनानी होती है तो कहीं पर जाकर आपको थोड़ा सा सॉफ्ट भी होना पड़ता है, वो बात इनके इनमें नहीं होती है। और अगर इसमें मतलब करियर के मामले में भी अगर देखा जाए तो ये जो व्यक्ति होते हैं वो, वो व्यक्ति जो होते हैं वो अज्ञात में कहीं कभी डिसीजन नहीं लेते। मतलब कोई भी अगर डिसीजन लेना तो उसका पूरी तरह से विचार करेंगे, उसके बाद ही डिसीजन लेंगे और डिसिप्लिन में चलेंगे। लेकिन बिजनेस में होता क्या होता क्या है कि कई दफ़ा आपको जो निर्णय है वो आउट ऑफ the way जाके भी लेने पड़ते हैं। मतलब कोई भी निर्णय है तो उसके बारे में वो अज्ञात में होता है, भविष्य में होता है, उसके बारे में आपको कन्फर्मेशन नहीं होता। और ये जो राशि हमेशा कन्फर्मेशन मांगेगी, जैसे कि कन्या राशि भी थोड़ी बहुत होती है। तो इस वजह से होता क्या है कि पूरी तरह से ये बिजनेस में आगे नहीं बढ़ेंगे। हालांकि बिजनेस के लिए जो भी महत्वपूर्ण है, डेडिकेशन है, गोल ओरिएंटेशन है, या फिर महत्वाकांक्षा है, या फिर डिसिप्लिन, ये सभी बातें उनमें होती है। लेकिन अज्ञात में डिसीजन लेने की जो क्षमता जो कि बिजनेस में बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, वो बात इनमें ज़्यादा देखी नहीं जाती। इस वजह से ये जो राशि है, मतलब जो कुंभ राशि है, वो नॉर्मली अगर देखा जाए तो नौकरी में ज़्यादा सेटल होती है, नौकरी बहुत ही अच्छे तरीके से करेगी, पूरे डेडिकेशन से करेगी, पूरी विश्वास से करेगी, जो भी काम है जिस जिस तरह से इनको कहा जाए उसी प्रकार से करेंगे। तो ये बातें जो है वो कुंभ राशि में काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। अब यहाँ पर यदि कुंभ राशि और कर्क जो राशि है वो यदि विवाह के बंधन में है तो सबसे पहला और महत्वपूर्ण बात जो आ, सभी के मन में आते है कि ये जो दो राशियाँ हैं वह षडाष्टक में आने वाली राशि है। अब षडाष्टक मतलब परस्पर ये जो दोनों राशियाँ है वह षष्ठ या फिर अष्टम भाव में आने वाली राशि है, इसी वजह से इन्हें षडाष्टक कहा जाता है। अब षडाष्टक में भी दो जो संज्ञाएं हैं वो आती है, प्रीति षडाष्टक और मृत्यु षडाष्टक। मृत्यु षडाष्टक मतलब इस दोनों राशि के बारे में अगर देखा जाए तो ये मृत्यु षडाष्टक में आने वाली राशि है, क्योंकि कर्क राशि का जो स्वामी है चंद्रमा और कुंभ राशि का जो स्वामी है शनि, ये परस्पर शत्रु ग्रह है और शत्रु ग्रह होने के कारण इनमें मृत्यु षडाष्टक योग जो है वह कहा जाता है। मृत्यु षडाष्टक यानी प्रत्यक्ष मृत्यु बिल्कुल भी नहीं। अब भी अब जो भी मैंने गुण गिनवाए कर्क राशि के बारे में या फिर कुंभ राशि के बारे में, वो परस्पर विरोधी है। मतलब कर्क जो राशि है वो का, काफ़ी ज़्यादा इमोशन होती है, ट्रस्टवर्दी होती है, घर से ज़्यादा जुड़ी हुई होती है। इनके लिए इमोशंस का सबसे महत्वपूर्ण पूरी तरह से अलग बात जो है वह कुंभ राशि में देखी जाती है। कुंभ राशि जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिसिप्लिन है, काफ़ी ज़्यादा तार्किक है और अकेले भी पूरी जो आयु है वो निकाल सकती है। उनमें जो वो दम होता है वो ज़्यादा देखा जाता है। अब ये जो बात है वो कर्क राशि में देखी नहीं जाती और ये जो मूलभूत गुणधर्म है दोनों राशि में काफ़ी अलग होने के कारण ही अगर दो अलग प्रकार के जो व्यक्ति है वो अगर साथ में रहे तो वो उनमें थोड़ा सा क्लैशेस वगैरह हो सकते हैं। लेकिन आ, प्रकृति की थोड़ी अलग भी बात होती है कि अगर जो गुण आप में नहीं है वो अगर सामने वाले व्यक्ति में अगर आप देखते हो तो वो नेचुरल अट्रैक्शन तैयार होता है भिन्न लिंग व्यक्ति के प्रति या फिर भिन्न विचारों के प्रति जो हमारा जो अट्रैक्शन होता है वो उसी कारण होता है। तो इस दरिया से भी ये जो दो राशियाँ है विवाह के बंधन में आ सकती है। लेकिन यहाँ पर जो बातें मैंने डिफरेंस वाली कही उस पर आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। मतलब कुंभ राशि के बारे में ये कहना चाहूँगा कि जब भी आप किसी रिलेशनशिप में आते हो तो आपको थोड़ा सा इमोशनल होना ज़्यादा आवश्यक है, जो कि जो बात हम कर्क राशि में देखते हैं या फिर कुंभ राशि में ज़्यादा नहीं देखी नहीं जाती। या फिर या फिर अगर आप हर एक बात पर अगर तर्क देना चाहोगे या फिर तर्क मांगोगे तो वो बात नहीं आती, कहीं पर जाके आपको विश्वास रखना ही होता है। या यदि ये जो दो चार बातें वो दो चार बातों पर अगर अमल करते हैं तो कोई बड़ी प्रॉब्लम आप दोनों में देखी नहीं जा सकती। और डिसिप्लिन की जो बात है वो कर्क राशि में ज़्यादा देखी नहीं जाती। ये बातें थोड़े से। और कर्क राशि के जो व्यक्ति होते हैं वो फैमिली से ज़्यादा अटैच होते हैं, इतने ज़्यादा अटैच होते हैं कि फैमिली के व्यक्ति ने किसी भी प्रकार की कोई गलती की तो वो उसे माफ़ करते हैं या फिर नज़रअंदाज करते हैं। अब ये जो बात है वो कुंभ राशि में देखी नहीं जाती। कुंभ राशि जो है वो ऐसा नहीं देखती कि घर का लोग, घर के जो लोग हैं या फिर बाहर के लोग हैं, उनके लिए जो कायदे कानून से चलना, ये बात बहुत ज़्यादा देखी जा सकती है। हालांकि अब हम चर्चा करेंगे कि शादी के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है वो, वो होता है लैंगिक सुख। तो लैंगिक सुख के बारे में भी अगर देखा जाए तो कर्क राशि के बारे में जो लैंगिक सुख की तरफ इनके जो अट्रैक्शन होता है वो ज़्यादा देखा नहीं जाता, वो मध्यम या फिर थोड़ा कम होता है। लेकिन कुंभ राशि के बारे में होती क्या बात होती ये बात है कि कुंभ राशि के जो व्यक्ति होते हैं वो लैंगिक सुख के बारे में ज़्यादा नहीं बोलेंगे, लेकिन लैंगिक सुख का जो अट्रैक्शन है, प्रत्यक्ष लैंगिक सुख का जो अट्रैक्शन होता है वो कुंभ राशि में काफ़ी ज़्यादा देखा जा सकता है। ये बात कर्क राशि में उतनी देखी देखी नहीं जाएगी। अब ये जो बात है वो भी थोड़ा मतलब विवाह सुख में बाधाएं आ सकती है, लेकिन परस्पर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से इससे भी कोई ना कोई तो मार्ग निकल के आ सकता है। और जो मैंने शुरुआत में बातें की, आपका जो नेचर है, रहन सहन है, जो भी बातें हैं उसमें भी छोटे मोटे क्लैशेस आ सकते हैं। तो नेचर और फिर लैंग्वेज दोनों की तरफ से ये जो बातें हैं थोड़ी सी डिफर हो सकती है। इसी वजह से ये जो दोनों राशियाँ हैं वो मृत्यु षडाष्टक में कही जा सकती है। इसके बावजूद अगर कोई बड़ी प्रॉब्लम आपके वैवाहिक जीवन में आती है तो आपके लिए जो कुंडली है वो देखनी ज़्यादा आवश्यक हो जाती है, क्योंकि ये जो राशियाँ है ये राशि <coughs> राशियाँ सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित होती है। हर एक कुंडली में चंद्रमा के अतिरिक्त बाकी ग्यारह भी ग्रह होते हैं और वो अपने अपने तरीके से कुंडली पर प्रभाव करते हैं। वो कौन से है, किस प्रकार से है, वो जो आपकी कुंडली है वो देखकर जाना जा सकता है। <clears throat> तो दोस्तों ये था कर्क राशि और कुंभ राशि यदि प्रेम विवाह के बंधन में हो तो उनका जो परस्पर वैवाहिक जीवन होगा वह किस प्रकार का होगा, इस संदर्भ में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।